नमस्कार दोस्तों, Foetron Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम हर्ष है। आज मैं आपके साथ एक शानदार फीचर पर बात करूँगा दोस्तों। इस फीचर को यूज़ करके आप अपने Microsoft Teams की नॉलेज को बहुत बढ़ा सकते हैं। जी, आज मैं बात कर रहा हूँ how to work on a file together in your Microsoft Teams. Ji Microsoft Teams एक ऐप है, यानी एप्लीकेशन है, जिसमें आप कोलैबोरेशन करके काम कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उस एप्लीकेशन में आप एक ही फ़ाइल में कई सारे लोग इकट्ठे कैसे काम कर सकते हैं। तो चलिए हम Microsoft Teams पर चलते हैं और आपको बताते हैं ये कैसे काम करता है। तो हम Microsoft Teams पर आ चुके हैं। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप एक ही फ़ाइल पर कई सारे लोग कैसे काम कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले टीम्स पर चलते हैं। जिस अकाउंट में आपको काम करना है उस पर जाइए। जैसे जनरल के अंदर यहाँ पर देखिए फ़ाइल अपलोड हो रखी है, तो मैं पहले आपको अपलोड करना ही बता देता हूँ कैसे करेंगे। अटैच ऑप्शन पर जाइए, अपलोड फ्रॉम माय कंप्यूटर। तो एक Foetron की फ़ाइल पीपीटी है, ये मैं ओपन कर देता हूँ। ये अपलोड हो रही है। तो देखिए ये जो नीचे ग्रीन वाला ऑप्शन था कंप्लीट हो गया है और इसे सेंड कर दीजिए। तो ये ग्रुप के अंदर जो यानी टीम था उसके अंदर चली गई है। तो आपने अपलोड कर दिया फ़ाइल। अब आप इस पर काम करना चाहते हैं तो आप इसमें जो थ्री पॉइंट्स होंगे यहाँ पे इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर एडिट इन टीम्स पर जाइए, एडिट इन टीम्स क्लिक कीजिए। जो जैसे ही इसे क्लिक करेंगे तो ये फ़ाइल खुलेगा। तो जो फ़ाइल खुल गया है। तो आप जैसे मैं सेकंड स्लाइड पे जाता हूँ तो इसके अंदर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। अब मैं चाहता हूँ जो टीम में ऐड है उनकी राय, तो मैं क्या करता हूँ सनी शर्मा को टैग कर देता हूँ। ऐड ऐड का साइन डाल के आप उनको टैग कर सकते हैं। Kindly look into it for further work. तो इस ऐसे आप उनको वर्क के लिए बता सकते हैं और इसे सेंड कर सकते हैं। तो ये आपने कर दिया है। आप इसे क्लोज़ कर दीजिए। तो जैसे ही आप इसे क्लोज़ कर देंगे तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इन्हें टैग करके ये मैसेज चला गया है। अब वो भी ऐसे ही एप्लीकेशन से अपने एडिट इन टीम्स पर जाएंगे और इसे ठीक कर देंगे। जो भी चेंजेस है वो वहाँ से कर पाएंगे और आप इकट्ठे एक ही PowerPoint स्लाइड पर कितने सारे लोग काम कर सकते हैं। तो ये सब आपका फ़ायदा है और इसे बंद कर दीजिए यहाँ से।
क्लोज, इसे क्लोज कर दीजिए। और एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसमें सिर्फ आप ऐसा नहीं है पीपीटी पे काम कर सकते हैं, आप किसी भी चीज़ पे काम कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट 365 में जितने भी ऑप्शन होते हैं, Microsoft Excel, PowerPoint, वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होती है, उस पर भी इकट्ठे काम कर सकते हैं। मेन आपको ये है कि वो यहाँ से अपलोड करनी है आपको, उसके बाद जिससे भी आप काम चाहते हैं उनको टैग कर सकते हैं या टीम पर डाल दीजिए कि जिसको भी राय देनी होगी उसमें वो राय दे सकता है आपको। ऐसे ही आप इकट्ठे काम कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम में। तो मुझे उम्मीद है आपको यह फीचर अच्छा लग रहा होगा और इसे अपने काम करने में आप ज़रूर इस्तेमाल करेंगे और अपने माइक्रोसॉफ्ट टीम के एक्सपीरियंस को बहुत बेहतर बनाएंगे। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और आपको क्या-क्या नए फीचर जानना चाहते हैं हमसे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। मैं जल्द ही नए फीचर लेकर आपके बीच आता हूं। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। नमस्कार दोस्तों।